चाहिए। आउटलाइन थोड़ा सा मोटा कर लेते हैं ताकि ये दिखे सही से। और फिर उसके बाद इस पर क्लिक करके और यहाँ से कुछ इतना इधर हम खींच देंगे, थोड़ा सा तिरछा टाइप का। और फिर इसी को सिलेक्ट करके कंट्रोल सी कंट्रोल भी भी कर सकते हैं। न्यूमेरिक कीबोर्ड से आप प्लस भी प्रेस कर सकते हैं ताकि इसका डुप्लीकेट हो जाए। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम कुछ इस तरीके का डिज़ाइन तैयार करना सीख लेते हैं जो कि कार्ड के ऊपर लिफाफे पर बना होता है। इस डिज़ाइन को भेजा है अतुल भाई ने, बोला सर इसको किस तरीके से आसानी से बनाएं, क्योंकि बनाने के लिए तो बहुत सारे तरीके हैं लेकिन आसानी से कैसे बनाएंगे। तो चलिए आज की वीडियो में हम यही सीखेंगे। आप इसको देख सकते हैं कि ये दोनों तरफ से मुड़ा हुआ है, यानी हमारे पास एक पेपर रखा हुआ है कुछ इस तरीके से। आप मान लीजिए कि ये पेपर है और ये जो हमारा पेपर है इधर से भी मुड़ा हुआ है और इसी तरीके से इधर से भी मुड़ा हुआ है। हम आपको एक बार करके दिखाते हैं, ठीक है। कुछ इस तरीके से जैसे ये पेपर मुड़ा हुआ है ना, उसी तरीके से ये भी एक पेपर बना है और वो मुड़ा हुआ है, लेकिन ये दो कोने कोने से मुड़ा है और ये कोने से नहीं बल्कि पूरा इतना सा यहाँ से इतना सा पेपर आपका मुड़ा हुआ लग रहा है, ठीक है। पूरा इधर का हिस्सा भी और इधर का हिस्सा भी। तो चलिए देरी न करते हुए इसको बनाना सीखते हैं। तो इसको बनाने के लिए यहाँ से हम एक रेक्टेंगल लेंगे और कुछ इतना सा रेक्टेंगल बना लेंगे जितना भी हमको साइज में चाहिए। आउटलाइन थोड़ा सा मोटा कर लेते हैं ताकि ये दिखे सही से। और फिर उसके बाद इस पर क्लिक करके और यहाँ से कुछ इतना इधर हम खींच देंगे, थोड़ा सा तिरछा टाइप का। और फिर इसी को सिलेक्ट करके कंट्रोल सी कंट्रोल भी भी कर सकते हैं। न्यूमेरिक कीबोर्ड से आप प्लस भी प्रेस कर सकते हैं ताकि इसका डुप्लीकेट हो जाए। थोड़ा सा हटा के देख लीजिए, दो हो गया है, ठीक है। कंट्रोल जेड कर दीजिए। अब हम क्या करेंगे कि जो हमारा ऊपर वाला सिलेक्ट है यही सिलेक्ट रहने देंगे और इसको कंट्रोल क्यू कर देंगे। कंट्रोल क्यू करने के बाद हम यहाँ पे आ जाएंगे शेप टूल पर और शेप टूल पर आने के बाद यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, टू कर्व करेंगे और जिस तरीके से इसमें मुड़ा हुआ है हम भी इसको मोड़ने की कोशिश करेंगे कुछ इस तरीके से, ठीक। थोड़ा सा ये इधर रहेगा और ये थोड़ा सा इधर, आप देख सकते हैं, सही है। इसी तरीके से इस पर भी हम राइट क्लिक करेंगे और इसको भी करेंगे टू कर्व और इसको भी हम यहाँ से कुछ इधर खींच लेंगे और इसको थोड़ा सा इधर ऐसे, सही है लग रहा है। देखिए अब आप भी देखिए, आपका भी पेपर लग रहा है कि हाँ मुड़ा हुआ है। बस हमारा हो गया ये इतना। और जो नीचे वाला है इसको हम सेलेक्ट करके यहाँ से ब्लैक फिल कर देंगे, लेकिन ब्लैक फिल करने के बाद ये टोटल हो गया। अब ऊपर वाले को फिर से सेलेक्ट करके इसमें हम वाइट फिल करेंगे। तो अब इतना हमारा बन चुका है।
अब इस बाहर वाले हिस्से को हम न मोड़ें तब भी हमारा इसके तरीके से दिख रहा है कि देखिए इधर से मुड़ा हुआ है पेपर और इधर से, लेकिन इन्होंने इसको भी मोड़ दिया है तो हम भी मोड़ देंगे अगर सेम हमको बनाना है तो। लेकिन मोड़ने से पहले हमको एक काम और करना पड़ेगा। ये देखिए इन्होंने ब्लैक वाले को अलग किया है और इसको अलग किया है, तो हमको भी दोनों को अलग करना पड़ेगा। तो अलग करने के लिए हम यहाँ पे स्मार्ट फिल टूल का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ से स्मार्ट फिल टूल लेते हैं और इसमें एक कलर भर देंगे। इसी तरीके से इसमें भी एक कलर भर देंगे और कलर भरने के बाद इस वाले को हम यहाँ पे करेंगे। इसी तरीके से इसको सेलेक्ट करके कंट्रोल आर करेंगे, उसकी जगह पे चला जाएगा और बीच वाले को सेलेक्ट करके भी कंट्रोल आर कर देंगे। और ये वाला हिस्सा यहाँ से हम डिलीट करेंगे और इन सबको सेलेक्ट करके फिर से हम यहाँ ला देंगे। और यहाँ लाने के बाद इसको सेलेक्ट करेंगे और थोड़ा सा इसको दूर कर देंगे कुछ इस तरीके से, और इसमें भर देंगे ब्लैक कलर, आउटलाइन इसका ख़त्म। इसी तरीके से इसमें भी भर देंगे black colour, out colour, outline इसका भी ख़त्म, और थोड़ा सा इसको भी हम दूर कर देंगे कुछ इस तरीके से। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल सेम तरीका हमने बना दिया। हाँ, बाहर वाले को हमने नहीं मोड़ा है, बाहर वाला हमारा बिल्कुल सीधा है, कोई बात नहीं, बन गया उसी स्टाइल का हमारा ये। अगर आप इसको मोड़ना भी चाहें तो शेप टूल आपके पास है, आप शेप टूल पर आइए और यहाँ पे राइट क्लिक करिए, टू कर्व करिए और ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा पकड़ के आप इधर खींच दीजिए और ये वाला थोड़ा सा इधर ही रहने दीजिए, बस इसी को थोड़ा सा इधर खींच देंगे, हो जाएगा। इसी तरीके से इस पर भी राइट क्लिक करिए, टू कर्व कर दीजिए और टू कर्व करने के बाद इसको थोड़ा सा अंदर और इसको थोड़ा सा बाहर, थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा, ठीक है, कुछ इस तरीके से आपका आप देखिए मुड़ा हुआ भी हो गया और उसी तरीके से हो गया, सेम भी नहीं बना। अब बस बीच में आपको तीन लाइन डालना है, तो उसके लिए आप टू पॉइंट लाइन का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ से कुछ यहाँ तक एक लाइन ड्रा कर लीजिए, आउटलाइन थोड़ा सा यहाँ से मोटा कर लीजिए और फिर राइट क्लिक करके यहाँ पे लाके डुप्लीकेट कंट्रोल आर तीन बार हो गया हमारा। और यहाँ पे प्रतिष्ठा में जो भी लिखना है आपको लिख दीजिए और ये डिज़ाइन आपका तैयार हो गया। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक कर दें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और आपके पास भी कोई ऐसा डिज़ाइन है जो कि आप सीखना चाहते हैं कि coreldraw में कैसे बनेगा, तो आप हमें ज़रूर व्हाट्सअप करें ताकि उसका वीडियो भी हम बना दें, आप भी सीख लें और आपकी वजह से दूसरे लोग भी सीख लें। तो सीखते रहिए, सिखाते रहिए, लर्निंग करिए, फिर अर्निंग करिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।